तो हेलो दोस्तों, welcome to horrorland. तो जो मूवी मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ वो एक स्लैशर HORRORMOVIE है। इस मूवी का नाम है carver और ये मूवी एक रियल लाइफ किलर की स्टोरी के ऊपर बेस्ड है। मूवी के आईएमडीबी रेटिंग की बात करें तो ये है 4.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स और इस मूवी के डायरेक्टर और राइटर है फ्रैंकिन गुरेरो। ये मूवी एक slashermovie है और रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है। तो चलिए देखते हैं कि मूवी में आखिर क्या हुआ। तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है एक कंट्री साइड विलेज से, जहाँ पर बहुत ही कम लोग रहा करते थे। वहीं पर एक घर में हम जीना नाम की एक लड़की को कैद देखते हैं जो कि बहुत ही बुरी हालत में थी और उसके हाथ पैर किसी ने बांध कर रखे हुए थे। फिर कुछ देर के बाद में जीना को होश आता है और वो अपने पास की चीज़ों को देखने लगती है। पास ही के रूम में एक गाना भी चल रहा था और वो गाना एक किलर सुन रहा था। तभी जीना देखती है कि उसके पास में वही किलर आ रहा है, जिससे कि वो जल्दी ही एक लोहे के टुकड़े से अपने हाथों को खोलने की कोशिश करती है, लेकिन तब तक वो किलर वहां पर आ चुका था। वो एक सौ उठाता है और उसे जीना को मारने के लिए आगे बढ़ता है। फिर कुछ ही देर में वो उसी सौ से जीना का सर उसके धड़ से अलग कर देता है, जिससे कि जीना वहीं पर मारी जाती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि किलर किलिंग करने के साथ साथ अपने सभी मर्डर के वीडियोस को भी रिकॉर्ड कर रहा था और इसी के साथ ये सीन यहीं पर कट होता है। कहानी फिर दूसरा सीन में शिफ्ट होती है, जहाँ पर हम दो भाइयों को देखते हैं जिनका नाम ब्रायन और जैक था। दोनों भाई उसी कंट्री साइड विलेज में कैंपिंग करने के लिए आए थे। फिर कुछ देर के बाद दोनों एक बार पर आकर रुकते हैं। जैक बाथरूम यूज करने के लिए बार के अंदर जाता है और ब्रायन बाहर ही उसका वेट करता है। बार के अंदर जैक को वहां का ऑनर एलेक्स मिलता है, जिससे परमिशन लेकर जैक बाथरूम की तरफ जाता है, लेकिन वहां का टॉयलेट बहुत ही गंदा था और मजबूरी में जैक वही टॉयलेट यूज करता है। फिर ब्रायन उसी जगह पर स्मोकिंग कर रहा था, जहां पर उसे एक बड़ा सा डस्टबिन दिखाई देता है। डस्टबिन के अंदर देखने पर ब्रायन को कुछ मांस के टुकड़े भी दिखाई देते हैं। तभी वहां पर बॉबी नाम का एक आदमी आकर ब्रायन को धक्का देकर जमीन में गिरा देता है। बॉबी बिल्कुल उसी किलर की तरह दिख रहा था और उसका बिहेवियर और बॉडी लैंग्वेज उसी किलर के जैसे ही थी। बॉबी के ऐसे बिहेवियर पर ब्रायन उसे कुछ नहीं कहता है और बॉबी वहां से चला जाता है। फिर इधर जैक जब टॉयलेट में था तो उसे बाहर से कुछ आवाजें सुनाई देती है और उसे ऐसा लगता है कि बाहर उसका भाई ब्रायन होगा। तभी वहां पर ब्रायन और जैक के दूसरे दोस्त रेचल और पीट आकर उसे डराते हैं और दोनों भी यहाँ पर उनके साथ ही कैंपिंग करने के लिए आए हुए थे। फिर कुछ देर बाद वो चारों बार के ऑनर से कॉफी लेकर एक दूसरे से बात करने लगते हैं और बार का ऑनर भी उनसे बातें कर रहा था। रेचल यहाँ पर नोटिस करती है कि बाहर से बॉबी उसे बहुत टाइम से घूर रहा था, लेकिन वो इसे इग्नोर कर देती है। तभी वहां पर पॉल नाम का एक पुलिस ऑफिसर आता है जो कि बॉबी को अरेस्ट करने के लिए आया था, क्योंकि वहां पर जो भी टूरिस्ट आते थे वे लोग मार जाते थे और पुलिस ऑफिसर पॉल को लगता था कि बॉबी ने ही उन टूरिस्टों को मारा है, तो इसलिए वो उसे अरेस्ट करने आया था। एलेक्स भी यहाँ पर अपने भाई को बचाने की कोशिश नहीं करता है और उसे पॉल के हवाले कर देता है, लेकिन एलेक्स यहाँ पर बॉबी को कुछ भी बताने से मना करता है। फिर उसके बाद में जैक, ब्रायन, रेचल और पीट भी कैंपिंग के लिए बाहर से निकलने लगते हैं कि तभी उनको एलेक्स रोककर हेल्प मांगता है। एलेक्स चाहता था कि वे लोग कुछ मूवी के रील्स उसके घर से लेकर आए, क्योंकि उसका घर फॉरेस्ट के अंदर था। एलेक्स अपनी मूवीज की रील लेने के लिए खुद चला जाता, लेकिन उसके बाहर को देखने वाला कोई नहीं था। ऊपर से बॉबी को भी पुलिस अपने साथ में ले गई थी। पहले तो वे लोग एलेक्स की हेल्प करना नहीं चाहते थे, लेकिन जब एलेक्स उनको फ्री ड्रिंक ऑफर करता है तब वे लोग मूवी की रील लेने के लिए चले जाते हैं। फिर इसके बाद वे सबसे पहले अपनी कैंपिंग वाली जगह पर जाते हैं, जहाँ पर उनको कैट नाम की एक लड़की दिखाई देती है। कैट जीना की सिस्टर थी और जीना वो लड़की थी जिसे हमने मूवी के फर्स्ट सीन में किलर के हाथों मरते हुए देखा था। यहाँ पर हमें पता चलता है कि कैट और जीना एक साथ वहीं पर कैंपिंग करने आए थे, लेकिन बीच में ही जीना कहीं पर गायब हो गई और कैट को अब तक उसके मर्डर के बारे में कुछ भी नहीं पता था। कैट उन लोगों को भी जीना के बारे में पूछती है, लेकिन उन लोगों ने भी जीना को कहीं नहीं देखा था। दूसरी तरफ हम पुलिस ऑफिसर पॉल और बॉबी को देखते हैं। पॉल बॉबी को फॉरेस्ट में एक लड़की की डेड बॉडी दिखाकर उसके बारे में पूछता है। बॉबी पॉल को इस बारे में कुछ नहीं बताता है, बस उसे गुस्से से देखने लगता है। फिर इधर हम देखते हैं कि कैट की बाकी लोगों के साथ में भी दोस्ती हो गई है, तो इसलिए कैट भी उनके साथ में एलेक्स के घर की तरफ निकल जाती है उन मूवीज की रील्स लेने के लिए। फिर कुछ देर के बाद में उनको एलेक्स घर मिल भी जाता है, जो कि बहुत ही अजीब था। तो इसलिए जैक मूवी की रील लेकर वहां से जाना चाहता था, पर बाकी के लोगों को वहां पर एक प्रोजेक्टर मिलता है, तो इसलिए वे सभी सबसे पहले उन मूवी को देखने का डिसाइड करते हैं। अब वे सभी उन रील्स को चलाकर मूवी को देखने लगते हैं और यहाँ पर हमें उन मूवीज में वही क्लियर नजर आता है, मतलब कि सारे मर्डर जो वे लोग मूवी समझ कर देख रहे थे वे सारे मर्डर्स रियल थे। मूवी के एक सीन में किलर ने दो कपल को भी बहुत ही ब्रूटली तरीके से मारा था। एक लड़की किलर से फाइट बैक भी करती है, लेकिन किलर उसे जान से मार डालता है। लड़की का बॉयफ्रेंड किलर से भाग रहा था, लेकिन किलर उसका पेट काटकर उसकी आंतड़ियों को निकाल लेता है, जिससे कि वह लड़का वहीं पर मारा जाता है। अब दूसरी रील में हम देखते हैं कि एक कपल इंटीमेट हो रहे थे, तभी किलर वहां पर आकर लड़की के सर में सौ घुसाकर उसे जान से मार डालता है। यहाँ पर ये वही लड़की थी जिसकी dead body police officer Paul Bobby को दिखा रहा था। लड़का वहां से भाग रहा था, तो इसलिए किलर उसकी आंख में एक हुक घुसाकर उसे अपनी तरफ खींचता है और फिर उसी सौ से उस लड़के के फेस को दो हिस्सों में काटने लगता है। और इतना भयानक सीन को कैट और ब्रायन नहीं देख पाते हैं और वे लोग बाहर चले जाते हैं, लेकिन बाकी के लोग अभी भी उन मूवीज को देख रहे थे। बाहर जब कैट और ब्रायन बातें कर रहे थे तब उनके पास में जैक आता है और जैक को उन मूवीज के मर्डर बिल्कुल असली लग रहे थे। उसने कभी भी इतने स्लैशर और ब्रूटल मूवी नहीं देखी थी। लेकिन ब्रायन उसकी बातों को इग्नोर कर रहा था और उसके मुताबिक ये सब रियल हो ही नहीं सकता है। फिर अचानक उनको फॉरेस्ट के बीच में से कोई आता हुआ दिखाई देता है, तो इसीलिए वे लोग अंदर जाकर सभी चीजें सही करने लगते हैं। और यहाँ पर जैक एक मूवी की रील को चुराकर अपने पास में रख लेता है। सभी वापस अपने अपने कैंप में जा रहे थे, लेकिन तब जैक बाथरूम करने के लिए कुछ दूर चला जाता है। जैक नोटिस करता है कि वो जिस जगह पर खड़ा है वो वही जगह है जहाँ पर किलर ने उन कपल्स को मारा था। जब वो जमीन की तरफ देखता है तो जैक को वहां पर किलर के हाथों मारे गए उस लड़के के दांत भी मिलते हैं, जिससे कि जैक कंफर्म हो चुका था कि वहां पर कोई ना कोई किलर जरूर है। अब वापस जाकर जैक ब्रायन को सारी बातें बताता है, लेकिन ब्रायन उस दांत को देखकर भी जैक की सभी बातों को इग्नोर कर रहा था। फिर रात को वे लोग उन रील्स को लाकर एलेक्स को दे देते हैं और एलेक्स के बार में बहुत से लोग आए हुए थे। वहां पर रेचल, पीट, कैट, ब्रायन और ये सभी लोग एंजॉय करने लगते हैं। लेकिन जैक अभी भी टेंशन में था, उसको इस जगह पर कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर लग रही थी। फिर इधर बार में एक लड़का रेचल के साथ में फ्लर्ट कर रहा था। रेचल ड्रंक थी और वो भी उसके साथ में फ्लर्ट करती है। ये देखकर पीट को गुस्सा आता है और वो उस लड़के को मारने जाता है। तब वो लड़का ही उल्टा पीट के फेस पर पंच मारता है, जिससे कि उसके नाक से खून निकलने लगता है। फिर गुस्से में पीट रेचल से भी बातें नहीं करता है और बाथरूम की तरफ चला जाता है। रेचल यहाँ पर बहुत ही ड्रंक थी और वो ब्रायन के ऊपर भी वोमिटिंग कर देती है। फिर इधर बाथरूम में जाने के लिए बहुत ही लंबी लाइन थी और कोई भी पीट को पहले बाथरूम नहीं जाने देता है। फिर इसलिए वो एलेक्स के कहने पर बाहर से सौ मीटर की दूरी पर जो बाथरूम था वहां पर चला जाता है, लेकिन वहां का टॉयलेट बहुत ही गंदा था, तो इसलिए मजबूरी में पीट उसी टॉयलेट को यूज करता है। फिर कुछ देर के बाद में पीट को बाहर से किसी के हंसने की आवाज सुनाई देती है। पीट को लगता है कि वो ब्रायन होगा, लेकिन वो किलर था जो कि अंदर घुसकर पीट के हाथ एक दीवार में लॉक कर देता है। फिर वो किलर टॉयलेट को उठाकर उसका सारा ह्यूमन वेस्ट पीट के ऊपर गिरा देता है और उसके बाद में वो पीट के प्राइवेट पार्ट को काट डालता है। अब यहाँ पर कैंप साइट पर जैक उन रील्स के नेगेटिव में किलर के फेस को देख रहा था। तभी वहां पर ब्रायन आता है जो कि उस रील को जैक के पास देखकर उससे नाराज था। एलेक्स अभी भी बाहर में था, तो इसीलिए एलेक्स के पता चलने से पहले दोनों उस रील को एलेक्स से घर रखने जाते हैं। जाने से पहले ब्रायन केट से कहता है कि वो रेचल का ध्यान रखे और रेचल भी इस बात के लिए मान जाती है। फिर इधर हम किलर को पीट की डेड बॉडी ठिकाना लगाते हुए देखते हैं। दूसरी तरफ ब्रायन और जैक एलेक्स के घर जाते हैं और वहां पर उन्हें एक दूसरी रील मिलती है जिसमें कैट और उसकी सिस्टर चीना थी, मतलब कि किलर छुपकर उनके भी वीडियो बना रहा था। तभी वे लोग वहां पर बॉबी को आते हुए देखते हैं, जिसे देखकर दोनों ही छुप जाते हैं।
बॉबी अपने साथ में कोई भारी चीज उठाकर लेकर आया था। फिर बॉबी से छुपकर दोनों एक रूम के अंदर आते हैं, जहां पर उनको ह्यूमन के कटे हुए बॉडी के पार्ट्स दिखाई देते हैं। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो किलर और कोई नहीं बल्कि एलेक्स का भाई बॉबी ही था। ये सब देखकर जैक बहुत ही ज्यादा डर गया था, लेकिन ब्रायन उसे संभाल लेता है। फिर उसी टाइम बॉबी उस रूम के बाहर आता है, लेकिन वो उनको देख नहीं पाता है और उस रूम के डोर को लॉक करके वो वहां से चला जाता है। इधर कैंपसाइट में जब रेचल को होश आता है तो पीट को ढूंढने जाना चाहती थी, लेकिन कैट उसे फॉरेस्ट के अंदर जाने से मना करती है। उस फॉरेस्ट से किसी की आवाजें भी आ रही थी, लेकिन जब कैट का ध्यान दूसरी तरफ था तो रेचल उसी आवाज का पीछा करके फॉरेस्ट के अंदर चली जाती है। दूसरी तरफ जैक किलर बॉबी से बहुत ही डरा हुआ था और ब्रायन जैक को भी संभाल रहा था और वहां का डोर भी खोलने की कोशिश कर रहा था। दोनों फिर मिलकर रूम के डोर को उठाकर खोलने की कोशिश करते हैं और कुछ ही देर में दोनों उस शटर को थोड़ा सा उठा दिया था। तब वो ब्रायन उस शटर के नीचे से बाहर जाने वाला था, लेकिन अचानक शटर नीचे गिर जाती है और ब्रायन का हाथ बुरी तरीके से टूट जाता है। यहाँ पर फॉरेस्ट में रेचल पीट को आवाज लगा रही थी और अचानक उसके सामने बॉबी आ जाता है और एक हैमर से उसके फेस पर हमला करता है, जिससे कि रेचल की नाक से खून भी निकलता है। लेकिन फिर भी रेचल खुद को किसी तरीके से संभाल लेती है और एलेक्स के घर के अंदर चली जाती है। रेचल ने घर का डोर को भी लॉक कर दिया था और वो एक रूम के अंदर छुपी हुई थी और रूम के अंदर जाने पर रेचल के पैर में एक कील चुभ जाती है, जिससे कि वो जोर से चिल्लाती है और उसकी आवाज़ सुनकर बॉबी वहां पर आ जाता है और हैमर से रेचल के सर पर वार करके उसे बेहोश कर देता है। रेचल फिर भी वहां से भागने की कोशिश करती है और तब बॉबी उसे पकड़कर उसी कील को हैमर से रेचल के पैर में घुसा देता है। बॉबी उस कील को बार बार बाहर निकाल रहा था और बार बार रेचल के पैर में घुसा रहा था, जिससे कि रेचल की हालत बहुत ही बुरी हो चुकी थी। फिर कुछ देर के बाद में उस घर में कैट भी ब्रायन और जैक को ढूंढते हुए आ गई थी, लेकिन वहां पर उसे एक बैग में पुलिस ऑफिसर पॉल की डेड बॉडी मिलती है, जिससे कि वो अब समझ चुके थे कि वहां पर कोई किलर घूम रहा है। केट की आवाज को बॉबी और ब्रायन और जैक भी सुन पाते हैं और केट उनकी आवाज को फॉलो करके उस रूम तक पहुंच जाती है, लेकिन रूम का डोर नहीं खुलता है। तब केट उस रूम के शटर की तरफ जाने लगती है। फिर बॉबी उस कील को रेचल के सर में घुसाकर उसे जान से मार डालता है और उसके बाद में वो बाकी लोगों का शिकार करने के लिए निकल जाता है। यहाँ पर कैट उस डोर को भी बाहर से नहीं खोल पाती है और ब्रायन उसे अपनी कार की चाबियां देता है। वो पुलिस को वहां पर लाने को कहता है। वहीं पर बॉबी छुपकर उन सभी पर नजर रखे हुए था और कैट के वहां से जाने पर बॉबी उसका पीछा करता है। कैट को रास्ते में एक हथियार दिखाई देता है जिसे वो अपने पास में रख लेती है और उसके बाद में कैट कार में बैठ जाती है। फिर अचानक उसके पास बॉबी अपना मास्क पहनकर आता है और तब कैट कार से किलर को कुचल देती है और फिर उसी हथियार को किलर के सर में घुसा देती है। लेकिन जब कैट किलर के मास्क हटाती है तब उसे पता चलता है कि वो किलर बॉबी नहीं बल्कि पीट था।
बॉबी ने अपने जैसे कपड़े और मास्क पीट को पहना कर रखे हुए थे ताकि सब उसे किलर समझे और किलर को लेकर कंफ्यूजन पैदा हो। तभी वहां पर रियल किलर बॉबी आता है और कैट की तरफ गोली चलाता है और अचानक सीन यहीं पे कट होता है। फिर उसके बाद में हम जैक और ब्रायन को देखते हैं जो कि अभी भी उसी रूम में फंसे हुए थे। तभी रूम का डोर खुलता है और वहां पर बॉबी अंदर आता है। तब जैक एक हथियार लेकर एक जगह पर छुप जाता है और बॉबी ने ब्रायन को देख लिया था और वो उसी की तरफ आने लगा था। तब जैक बॉबी के ऊपर हमला करता है और बॉबी भी एक स्क्रू ड्राइवर जैक के पैर में घुसा देता है और वो ब्रायन के टूटे हुए हाथ पर भी हमला करता है। दोनों मिलकर भी बॉबी का कुछ नहीं बिगाड़ पा रहे थे और बॉबी एक आयरन रॉड से बार बार जैक को पीट रहा था। तब ब्रायन अपने भाई को बचाने के लिए वहां पर पड़ा हुआ एक चाकू बॉबी के एक आंख में घुसा देता है और बॉबी तब उसी आयरन रॉड से ब्रायन के सर पर वार करता है। यहाँ पर जैक धीरे धीरे भागने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तब तक जैक डोर तक पहुंच चुका था और बॉबी वहां पर आकर जैक की उंगलियों को दरवाजे में फंसाकर उसे तोड़ देता है। फिर उसके बाद में उसी आयरन रॉड से जैक को मारकर वो उसे एक हैंडकफ से बांध देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बॉबी ने कैट को एक वेडिंग ड्रेस पहनाकर एक चेयर पर बांध रखा है और खुद को छुड़ाने के लिए कैट चेयर से खुद को गिरा लेती है। तब उसकी रस्सियां भी खुल जाती है और उसके बाद में कैट वहां पर पड़ा हुआ एक हथियार उठा लेती है। इधर बॉबी अपना कैमरा और म्यूजिक ऑन करके ब्रायन को टॉर्चर कर रहा था और एक हैमर से बॉबी ब्रायन को बहुत ही बुरी तरीके से मार रहा था। जैक रूम के दूसरी तरफ से ब्रायन के चिल्लाने की आवाज सुन रहा था और यहाँ पर बॉबी ने जैक को एक डेड बॉडी के साथ हैंडकफ लगा के रखा हुआ था, तो इसलिए जैक अपने पैर से चाकू निकालकर उस डेड बॉडी के पैर को काटने लगता है ताकि वो खुद को छुड़ा पाए। लेकिन जब तक जैक ब्रायन को बचाने जाता, बॉबी ने हैमर से मार मारकर ब्रायन को जान से मार डाला था और अब वो जैक को मारने के लिए उसके पीछे हैमर लेके पड़ जाता है। तभी वहां पर कैट एक गन लेकर आती है और बॉबी को शूट करती है, लेकिन जब वो वहां पर अपनी बहन जीना की डेड बॉडी देखती है तब वो खुद को गोली मारकर जैक यहाँ पर अकेला बच गया था और वो वहां से जाने ही वाला था कि अचानक बॉबी भी फिर से उठकर गन उससे छीन लेता है और फिर वो जैक की तरफ शूट करता है, लेकिन गोली सिर्फ जैक के कान पर लगती है। बॉबी जैक को शूट करने वाला था, लेकिन अब गन में गोलियां खत्म हो चुकी थी और इसी मौके का फायदा उठाकर जैक वहां पर पड़े हुए एक चाकू को बॉबी के सर में घुसा देता है और तब फाइनली किलर बॉबी की मौत हो जाती है। सब कुछ शांत होने के बाद में जैक फिर से प्रोजेक्टर चलाकर बॉबी के मर्डर की उन्हीं मूवीज को देखने लगता है। तब वहां पर बॉबी का भाई एलेक्स आता है और उस जैक का गला काटकर उसे भी मार डालता है और मूवी के एंड होते होते कोई भी दोनों किलर भाइयों के हाथों नहीं बचता है और यहीं पर ये सीरियल किलर मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, इस मूवी में हमने दो किलर भाइयों को देखा जो कि साइको किलर थे और वो लोगों को मारकर उनके मर्डर के वीडियोस बनाते थे। उनका एक बार भी था और वहां पर आने वाले टूरिस्टों को अपने जाल में फंसाकर उन्हें मार दिया करते थे।